हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solutions. मैं चंदन कुमार हाजिर हूं आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो graduation या फिर Post grajuation में या तो 73वां संविधान संशोधन या 74वां संविधान संशोधन यानी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पढ़ रहे हैं। तो आज की नई वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज के इस वीडियो में हम 73वें संविधान संशोधन और 74वें संविधान संशोधन की पूरी डिटेल्स के बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ आज की इस नई वीडियो से आप सभी को बहुत वैल्यू मिलेगी, स्पेशली वे सभी स्टूडेंट जो master of political science के स्टूडेंट्स हैं या फिर जो graduation के या फिर ऑनर्स में या प्रोग्राम के किसी भी तरह के स्टूडेंट हैं। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए आज की अपनी इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो आपको कुछ बेसिक सी बातें पता होनी चाहिए 73वें संविधान संशोधन से जुड़ी हुई। तो आपको पता होना चाहिए कि ये दोनों के दोनों 73वां और 74वां दोनों संविधान संशोधन जो है उन्नीस सौ बानवे में संसद में पेश हुए। कहाँ पर? संसद में, भारतीय संसद में पेश हुए। इसके बाद में आपको एक चीज़ ये ध्यान रखना है, और इस पे जो कानून है उन्नीस सौ तिरानवे में बन के तैयार होता है, यानी स्थानीय शासन अधिनियम जो है वो उन्नीस सौ तिरानवे में लागू होता है। दूसरी चीज़ आपको यहाँ पर अभी ये याद रखनी है कि जो जो 73वां संविधान संशोधन है ये किससे संबंधित है? ग्रामीण, ग्रामीण से संबंधित है। और ग्रामीण में भी क्या है? पंचायती स्थानीय शासन, पंचायती, पंचायती शासन व्यवस्था से संबंधित है। वही 74वां संविधान संशोधन की बात करें तो ये जो संविधान संशोधन है ये आप सभी के स्थानीय शासन लेकिन शहरी इलाकों की पहचान के लिए और साथ ही साथ शहरों में नगर पालिका की जो व्यवस्था है उसके लिए ये संशोधन किया गया था। तो चलिए डिटेल वाइज बात करते हैं। दोनों के अंदर आप सभी को एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ये गांव में और शहरों यानी नगर के लिए स्थानीय शासन से जुड़े हुए दोनों संविधान संशोधन है। जो 73वां संविधान संशोधन है वो किससे? ग्रामीण इलाके से संबंधित है, और जो 74वां है वो नगरीय इलाके से। तो इसमें सबसे पहली बात तो सत्ता का विकेंद्रीकरण आप लोगों को समझना है, या फिर हम कहें लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का तात्पर्य। सबसे पहले आप ये समझेंगे, लोकतंत्र आप सबको पता है एक ऐसी शासन व्यवस्था होती है जिसके अंदर जो जनता है अपने प्रतिनिधियों को स्वयं चुनती है, और जिन भी प्रतिनिधियों को जनता चुनती है वे सभी उनके अनुकूल या उनके हिसाब से ही कार्य करते हैं। तो सत्ता का विकेंद्रीकरण का मतलब क्या है? आप सभी को पता है कि विश्व में आज ज़्यादातर देशों ने क्या कर रखा है, संघवाद को अपना रखा है। अभी संघवाद क्या होता है? संघवाद का मतलब होता है दो या दो से अधिक स्तर की शासन व्यवस्था संघवाद कहलाती है। यहाँ पर हम बात करते हैं लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की, तो यहाँ पर भी सत्ता जो है वो दो या दो से अधिक स्तर की बात होती है। विकेंद्रीकरण का मतलब यह है कि किसी एक जगह पर ही पावर का सेंट्रलाइजेशन ना हो, पावर जो है किसी एक ही जगह पर केंद्रित ना हो जाए। शक्ति का बंटवारा होना चाहिए, यानी जो शासन है, जो सत्ता है, वो सिर्फ एक ही स्थान पर केंद्रित ना हो जाए, बल्कि वो स्थानीय स्तर पर भी उसका विभाजन किया जाए। ये सत्ता का विकेंद्रीकरण कहलाता है। आप आसान शब्दों में इसको इस तरीके से भी समझेंगे। इसके अलावा आप लोगों को और भी कुछ चीज़ें समझनी है, जैसे इसमें हम देखते हैं कि भाई सत्ता जो है वो किसी एक जगह पर केंद्रित नहीं करते हम। उसका क्या रीज़न है? ताकि जो आम व्यक्ति है ये भी सत्ता में अपनी भागीदारी को सुनिश्चित कर सके और साथ ही साथ शासन व्यवस्था में अपना एक महत्वपूर्ण रोल निभा सके। साथ ही साथ हम ये देखते हैं कि स्थानीय स्तर के जो लोग होते हैं वो स्थानीय समस्याओं को बेहतर ढंग से समझते हैं, तो वो लोग स्थानीय समस्याओं को सुलझाने के लिए अच्छे विकल्प के रूप में देखे जा सकते हैं। अगर हम बात करें स्वतंत्रता के पश्चात पंचायती राजस्थान भारत में, तो भाई शुरू से ही जब से नेहरू प्रधानमंत्री थे तब से ही इस बारे में बात हो रही थी कि हमें सत्ता का विकेंद्रीकरण करना चाहिए, हमें एक ऐसी शासन व्यवस्था अपनानी चाहिए जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो, सत्ता का विकेंद्रीकरण किया जाए। और साथ ही साथ जो गांधी जी थे उनके भी इस पर बहुत ज़्यादा विचार हमें देखने को मिलते हैं। इसके अलावा हम देखें तो ये जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन है, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बता दिया, ये ग्रामीण इलाकों के पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है। और ये संसद में कब लागू हुआ, एक तरीके से संविधान बन के कब, कानून बन के कब लागू हुआ, तो उन्नीस सौ तिरानवे में संविधान में संशोधन हुआ और संसद के थ्रू इसको लागू कर दिया गया। इसका क्या उद्देश्य था, तो अगर हम देखें लगभग ढाई लाख से अधिक लोग आज पंचायती उन्हें अधिकार मिल चुका है, वो पंचायती रूप से सशक्त भूमिका अपनी निभा रहे हैं और साथ ही साथ स्थानीय स्तर की जो भी आवश्यकता है वो योजनाबद्ध तरीके से वो उसको अच्छी तरीके से समझ पा रहे हैं और उसको अच्छी तरीके से लागू कर पा रहे हैं ताकि स्थानीय शासन जो है वो बेहतर ढंग से चलाया जा सके। ठीक है, तो आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है कब ये स्थानीय शासन की इसके बारे में बात हुई। इसके बाद में हम बात करते हैं अपनी अगली स्लाइड के ऊपर। अब हम इसकी पृष्ठभूमि देखेंगे कि भारत में जो स्थानीय शासन है उसका कॉन्सेप्ट कब से आया। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि भाई हमारे देश में एक वाइसराय थे जिनका नाम था लॉर्ड रिपन। क्या नाम था? लॉर्ड रिपन। आप लोगों को ध्यान रखना ये नाम लॉर्ड रिपन। इन्होंने भारत में स्थानीय शासन की इन्हें ही जनक माना जाता है और उन्होंने अठारह सौ बयासी में उन्होंने स्थानीय शासन से संबंधित एक प्रस्ताव जो है वो दिया था और इस प्रस्ताव को ही है ना, इन्होंने इस प्रस्ताव के लिए स्थानीय शासन को लागू किया। इस प्रस्ताव के अंदर सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि लॉर्ड रिपन कौन थे। लॉर्ड रिपन एक वायसराय थे। इन्होंने क्या किया, अठारह सौ बयासी में इन्होंने स्थानीय शासन के लिए एक प्रस्ताव रखा और उसके लिए एक कमेटी भी, संस्थाओं का भी इन्होंने गठन करने की बात करी। इस संस्थाओं को ही मैग्ना कार्टा कहा जाता है। और 1919 में भारतीय शासन अधिनियम के तहत प्रांतों में दोहरी शासन व्यवस्था की गई है। प्रांतों में दोहरी शासन व्यवस्था की गई है। अब क्या है ये प्रांतों में दोहरी शासन व्यवस्था, आपको समझना है। एक तो केंद्र स्तर की शासन होती है, आप सबको पता है, और दूसरी होती है राज्य स्तर की शासन है। लेकिन हम अगर हम बात करते हैं, ये प्रांत का मतलब यहाँ पर राज्य से है आपका। वही बात अगर हम कर दें यूटी की, यूटी मतलब होता है यूनियन टेरिटरीज, तो वहाँ पर ज़्यादातर जो प्रशासनिक अधिकार है वो सिर्फ केंद्र के पास में होती है, केंद्र शासित प्रदेश होते हैं वो, इस वजह से। तो स्थानीय शासन अगर हम प्रांतों में देखें तो वो क्या किया गया था, स्थानीय शासन के बारे में स्टार्टिंग से बात तो हुई थी पर लागू नहीं हो पाया। लेकिन आगे चल के हम देखते हैं स्थानीय शासन को भारत में भी भारतीय संविधान के अंदर एक अभिन्न अंग के रूप में दर्जा मिलता है, शासन के रूप में दर्जा मिलता है। और ये आगे चल के स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात नेहरू के टाइम पे कब 1957 में एक योजना बनी। अब एक योजना आयोग थी, उस योजना आयोग ने प्रस्ताव रखा कि हमें क्या करना चाहिए, हमें स्थानीय स्तर पे शासन व्यवस्था को मजबूत करनी चाहिए, हमें स्थानीय शासन मजबूती से करनी चाहिए, क्योंकि पंचायती थी तो पर वो हमारी कबीलाई पंचायत थी ना, तो उसका चुनाव होता था और हर एक कबीले की पंचायतें जो है वो अलग होती थी। इसके लिए योजना आयोग ने क्या किया, उन्नीस सौ सत्तावन में एक प्रस्ताव रखा था। इसमें सामुदायिक विकास कार्यक्रम के तहत 1952 में इसमें राष्ट्रीय स्तर पर आप सबको अलग-अलग समितियों के बारे में इसमें पढ़ना है। जैसे आपने देखेंगे कि बलवंत राय मेहता समिति है, है ना, इन्होंने क्या किया था, नवंबर 1957 में अपनी एक रिपोर्ट सरकार को सौंपी थी और इस रिपोर्ट में इन्होंने क्या किया कि ग्राम पंचायत को तीन स्तरों पर विभाजित करने की इन्होंने बात करी थी। पहला मध्यवर्ती अगर हम बात करें, दूसरा ग्रामीण इलाका है और तीसरा आपका जिला। तो तीन वर्गों में सबसे पहले अगर हम देखें तो गाँव आता है, गाँव के बाद में नीचे हम देखें तो ब्लॉक आता है, ब्लॉक के बाद अगर हम देखें तो जिला आता है। तो तीन स्तर की पंचायतों का प्रावधान किया गया है ना। इसे अगर हम देखें तो आप लोगों को ध्यान रखना है त्रिस्तरीय, त्रिस्तरीय बनावट भी कहा जाता है इसे, त्रिस्तरीय बनावट ये भी इसे कहा जाता है। बात करते हैं अगली स्लाइड पे। इसके बाद में अब भाई कम, आ, कमीशन ने अपनी रिपोर्ट पेश कर दी बलवंत राय मेहता ने। अब इसके बाद में उनकी सिफारिशों को स्वीकार करने की बात चल गई, लेकिन आगे चल के सबसे पहले अगर हमसे आपके एग्जाम में कोई क्वेश्चन एक नंबर में वैसे तो आता नहीं है कॉलेज वगैरह के, लेकिन आप लोगों को ध्यान रखना है कि अगर किस कौन सा ऐसा स्टेट था जिसने पंचायती व्यवस्था को सबसे पहले स्थायी रूप से लागू किया, तो उस समय राजस्थान ही था।
राजस्थान में सबसे पहले लागू हुआ था और उस समय प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जो थे, उनके द्वारा त्रिस्तरीय जो बनावट है उसका उद्घाटन कर दिया गया था। इसके बाद में आगे चल के देखेंगे उन्नीस सौ तिरानवे में तिहत्तरवां भी और चौहत्तरवां भी दोनों संशोधन हुआ। इसके, इससे पहले भी कई सारी कमेटियां बनती है, लेकिन आप लोग अभी पहले इसको समझ लीजिए क्योंकि इंपॉर्टेंट क्या है। अभी यहाँ पर बार बार ही आपको त्रिस्तरीय बनावट के बारे में जिक्र हो रहा है, तो त्रिस्तरीय मैंने बता दिया था, एक में ग्रामीण आपके गाँव आते हैं, गाँव के बाद में नीचे आपके ब्लॉक आते हैं और ब्लॉक के बाद में आप लोगों के क्या आ जाते हैं, जिला आ जाते हैं, जिला पंचायत। इस तरीके से इसको हम विभाजित कर देते हैं। तो भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था ग्रामीण पंचायत, ग्रामीण पंचायत गाँव से लेकर ब्लॉक से लेकर और जिला पंचायत तक शामिल किया गया। ये चीज़ आप लोगों ने पहले ही समझ ली। बात करते हैं आगे, इसके बाद में अगली स्लाइड। अब भाई इसके साथ साथ आपको ध्यान रखना है कि संविधान संशोधन को, इस संविधान संशोधन के द्वारा अधिनियम, इस संविधान संशोधन के द्वारा इसके जो पंचायती शासन व्यवस्था है जो कि पहले आपके राज्य के नीति निर्देशक तत्व में आता था, उसे भाग नौ में जोड़ दिया गया। इसके अलावा संविधान का जो मूल भाग है उसके अंदर भाग नौ, इसके अंतर्गत पंचायती राज व्यवस्था का उपबंध किया गया। अनुच्छेद दो सौ तिरालीस में इसकी बात की गई है और भाग नौ में पंचायती नामक एक शीर्षक, और इसके अंदर आगे चल के दो सौ तिरालीस से दो सौ तिरालीस ना तक, इस तक क्या है, पंचायती राज का उपबंध किया गया, यानी इसकी व्यवस्था कर दी गई है। आप लोगों को ये भी याद रखना है। ओके, अब हम बात करेंगे अगली स्लाइड पे। इसके साथ साथ ग्राम सभा, यानी ग्राम सभा का मतलब होता है वो सब जो गांव में पंचायतें होती हैं, ग्राम सभा उन सभी शक्तियों का उपयोग कर सकती है, उन सब कार्यों का कर सकती है जो कि राज्य विधानमंडल द्वारा विनिर्धारित किए गए। यानी हर एक पंचायतों की जो व्यवस्था है हर एक स्टेट ने अलग अलग कर रखी है। बाकी ज़्यादातर पर कॉमन है जैसे कृषि सिंचाई के लिए या फिर जो मनरेगा योजना है उसको लागू करवाने में पंचायतों की बहुत ही ज़्यादा भूमिका है। इसके बाद में आगे चल के उन्नीस सौ तिरानवे में ही तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत क्या किया गया, उनतीस विषयों को ग्यारहवीं अनुसूची में डाल दिया गया और साथ ही साथ ये तय कर दिया गया कि भाई जो ग्रामीण पंचायत के जो अधिकारी हैं वो इन इन विषयों पर कानून बनाएंगे, इन इन विषयों पर कार्य करेंगे। आप सभी को याद रखना है। उन उनतीस विषयों को देखना है तो आप गूगल का सहारा ले सकते हैं या क्लास इलेवंथ की एन सी ई आर टी जो बुक है उसके अंदर आप लोगों को अच्छी तरीके से बताया गया, आप उसको भी पढ़ सकते हैं। इसके साथ साथ पंचायती सीटों पर, सभी पंचायती सीटों पर जो निर्वाचन है वो क्षेत्रीय स्तर पर होगा और वहाँ पर जो भी वहाँ की प्रजा होगी वो क्या करेगी, प्रत्यक्ष रूप से इसके लिए भागीदारी निभाएगी। इसके अलावा प्रत्येक पंचायत में क्या है, निर्वाचन क्षेत्रों को विभाजित किया गया है। किस क्षेत्रों में विभाजित किया गया है, इसके अंदर आरक्षण का प्रावधान किया गया है। ये अल्पसंख्यक है ना, इसके साथ साथ अगर हम देखें महिलाएं, S C, S T, O B C, इन सभी के लिए इसको आरक्षित किया गया है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं आगे।
अगली स्लाइड के ऊपर। ओके, तो नाउ यहाँ पर हम देखेंगे कि संविधान के जो अनुच्छेद है दो सौ तिरालीस गा में अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए सीटें आरक्षित की गई है। इसके अलावा प्रांतीय स्तर पर उनका आरक्षण जो है वो उनके अनुपात के आधार पर होगा। अनुपात के आधार पर यानी जिस जगह पर इन इन सब आरक्षण इस तरीके की है, जिन क्षेत्रों पर एस सी एस टी की संख्या ज़्यादा है वहाँ पर एस सी एस टी को ही आरक्षित कर दिया गया है। इसके अलावा महिलाओं के लिए भी जब ये संशोधन हुआ था तो उसके लिए एक तिहाई जो है वो सीटें आरक्षित कर दी गई थी, तो आप लोगों को ये भी याद रखना है। इसके बाद में पंचायतों का कार्यकाल की बात करें तो पाँच वर्षों का इसका कार्यकाल निर्धारित किया गया है, लेकिन इसके कार्यकाल से पहले ही अगर ये भंग हो जाती है पंचायतें तो छः महीने के भीतर ही क्या होगा, इसका चुनाव करवाना पड़ेगा और छः महीने के भीतर ही इसका चुनाव हो जाना चाहिए, आप लोगों को ये याद रखना है। इसके बाद में अब हम बात करेंगे चौहत्तरवें संविधान संशोधन की, क्योंकि पेपर में आप लोगों के ज़्यादातर ये शॉर्ट नोट पे आता है या दोनों क्वेश्चन को सेम मिलाकर आएगा, तो दोनों क्वेश्चन को अगर मिला के पूछता है तो वो आप लोगों के लिए ईजी हो जाएगा और काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग भी हो जाएगा, तो आप अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर लेंगे। तो भारत का जो चौहत्तरवां संविधान संशोधन है, आप सभी को पता है कि उन्नीस सौ बानवे में नगर पालिकाओं द्वारा संवैधानिक दर्जा देने के लिए इसको किया गया था और ये संविधान संशोधन संसद में जो है उन्नीस सौ बानवे में पेश किया गया और उन्नीस सौ तिरानवे में एक जून उन्नीस सौ तिरानवे से ये प्रभावी हुआ, यानी लागू कर दिया गया। इसके बाद में इसके लिए कुछ प्रावधान किए गए हैं अनुच्छेद दो सौ तिरालीस में नगर पालिकाओं के लिए, और साथ ही साथ इसमें क्या-क्या की गई है, नगर नगरों में भी पंचायत, पंचायत तो नहीं होती लेकिन वहाँ पर नगर पालिका का गठन किया गया है जो कि शहरों के विकास के कार्य के लिए कार्य करती है, है ना। नगर पालिका परिषद छोटे-छोटे शहरों में, लघु या नगरों में इनका गठन किया जाता है। इसके बाद बात करेंगे, इसके अलावा बहुत सारी जगहों पर आप सभी के लिए, जैसे दिल्ली की बात करें हम तो एमसीडी बोर्ड वगैरह इसका गठन किया गया है, है ना। इसके साथ साथ आप ध्यान रखेंगे कि संविधान के अंदर बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी और साथ ही साथ अट्ठारह विषयों को उसके अंदर डाला गया था। इसके अलावा नगर पालिकाओं में भी महिलाओं के लिए और साथ ही साथ अगर हम देखें अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए सीटों का आरक्षण का प्रावधान किया गया है। इसके अलावा प्रत्येक न्यायपालिका में ये सब तो हमने पढ़ लिया, एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए भी आरक्षित कर दी गई है। साथ ही साथ राज्य विधानमंडल द्वारा नगर पालिका के लगान के शुल्क, यानी फॉर फॉर एग्जांपल जितना भी टैक्स होगा, एमसीडी का टैक्स जो होता है वो सिर्फ यही इकट्ठा करती है, कलेक्ट करती है। इसके अलावा पंचायतों के संबंध में गांधी जी का दर्शन, ये इंपॉर्टेंट है। तो गांधी जी का मानना था कि ग्रामवासी जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी देश का। अगर हमें किसी देश का विकास करने की ज़रूरत है तो हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए, उन संस्थाओं को वहाँ पर कायम करना चाहिए जो ग्रामवासियों का विकास करने में, उनके आर्थिक समृद्धि और नैतिक विकास करने में सफल हो सके। हमें ऐसी संस्थाएँ बनानी चाहिए, क्योंकि शहर तो विकास, व्यापार इन सब के कारण डेवलप हो जाते हैं, लेकिन गाँव ही जो है वो डेवलप नहीं हो पाते। इसीलिए देश हमेशा पिछड़ा हुआ ही रहता है और देश के जो किसान हैं उनकी हालत दिन प्रतिदिन खराब ही रहती है। इसीलिए हमें क्या करना पड़ेगा, ग्रामीण इलाकों का विकास करना पड़ेगा।
इसीलिए अगर हम देखें तो संविधान संशोधन में अनुच्छेद 40, कौन सा आर्टिकल अनुच्छेद जो 40 है उसके तहत गांधी जी की जो कल्पना है उसके अनुसार ग्राम पंचायतों का संगठन की व्यवस्था की गई। संगठन का मतलब जो नगर पालिका आएगी और ग्राम पंचायत है उसके संगठन के लिए अनुच्छेद 40 मैंने बताया था आपको, राज्य की नीति निर्देशक तत्व, उसके अंदर ये बात की गई है, इसके बारे में आप लोगों को ये याद रखना है। इसके अलावा साथ ही साथ इसके अगर आप देखेंगे अच्छी तरीके से इसके इलेक्शंस को या फिर और चीज़ों को, तो इसमें आपको बहुत सारी कमियां भी दिखेंगी, है ना। तो प्रारंभ में ये आवश्यक हो गया था कि जो पंचायत को जुर्माना करने या किसी भी सामाजिक बहिष्कार करने की सत्ता ना दी जाए। स्टार्टिंग में ये बात चल रही थी, लेकिन गांव से जैसे कई बार होता था कोई व्यक्ति ऐसा था कई गलत काम कर देता था तो उसे गांव से ही बाहर निकालने का आदेश पंचायत ही रखती थी, है ना। इसके, इसको हटाकर उसके लिए जुर्माने का अधिकार कर दिया गया है और ये जो है कई बारी आपसी तनाव को बढ़ाने का भी काम करता है। कई जगह पर ये लागू पूरी तरीके से आज भी नहीं है और कहीं पर ये लागू है। गांधी जी इस विचार का हमेशा से सपोर्ट करते हैं, आप सबको ध्यान रखना है कि वो पंचायती व्यवस्था चाहते थे और चाहते थे सत्ता का अधिक से अधिक विकेंद्रीकरण हो, है ना। साथ साथ पंचायतों को जो अधिकार है वो संस्थाएं ऐसी बनाई जाए ताकि वो स्वतंत्र रहकर काम कर सकें और रचनात्मक कार्य में उनकी वृद्धि हो। रचनात्मक कार्य कौन से होते हैं? ऐसे वो कार्य होते हैं रचनात्मक कार्य जो कि जनता की भलाई के लिए होते हैं और ग्राम व्यवस्था जो है इन सब में सुधार लगातार करना चाहिए। तो गाइज़ यही थी आप सभी के लिए वीडियो। मुझे ऐसा लगता है आज की इस नई वीडियो से आप लोगों को वैल्यू मिलेगी और इसी प्रकार की अगर आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाता है, अच्छा इसके अंदर आप लोगों के लिए आप लोगों को और ध्यान रखना है, इसमें शहरों की पहचान की गई थी चौहत्तर में संविधान संशोधन में शहरों की पहचान। तो शहरों की पहचान के लिए कुछ क्राइटेरिया फिक्स कर दिए गए थे, जैसे अगर कि भाई एक किलोमीटर प्रति जो किलोमीटर स्क्वायर है, किलोमीटर स्क्वायर अगर एक किलोमीटर स्क्वायर पे अगर 200 लोग रहते हैं तो वो आबादी जो है वो शहरों की पहचान होगी। इसके अलावा किसी भी क्षेत्र की आबादी कितनी पाँच लाख से पाँच पाँच हज़ार से अधिक है वहाँ के निवासियों के पाँच हज़ार से अधिक। और सबसे इम्पॉर्टेंट आप लोगों को ये याद रखना है, दूसरा पॉइंट ये था, ये तीन कराए, ये तीनों के तीनों जो जो भी इन तीनों के तीनों उपबंध पे खड़ा होता है वो शहर बन जाता है। इसके अलावा कि उस क्षेत्र में रहने वाले लोग जो 75 परसेंट है वो क्या करें, प्राथमिक क्रियाकलाप को छोड़कर दूसरे कार्य, प्राथमिक क्रियाकलाप को छोड़कर, प्राथमिक क्रियाकलाप को छोड़कर कोई और कार्य करें। अब कोई और कार्य जैसे प्राथमिक क्रियाकलाप आपको शायद ये भी ना पता हो, तो प्राथमिक क्रियाकलाप वो कार्य होते हैं जो प्रकृति से जुड़े होते हैं। प्रकृति, अब आप बोलोगे प्रकृति से जुड़े हुए दो कार्य आप लोग बेसिकली याद रख सकते हो, एक कृषि कार्य जो कृषि कार्य ना करता हो और दूसरा पशुपालन, पशुपालन।
अगर ऐसे स्थान पर एक किलोमीटर में 200 लोग रहते हैं और वहाँ की आबादी पाँच पाँच हज़ार से अधिक है और 75 परसेंट लोग ऐसे हैं जो प्राथमिक क्रियाकलाप को छोड़कर कोई दूसरा कार्य करते हैं तो वो शहर बनने योग्य है और वो शहर बन जाएगा। तो नाउ यही था इस पूरी की पूरी वीडियो का निचोड़। मुझे ऐसा लगता है आज की इस नई वीडियो से आप लोगों को बहुत वैल्यू मिलेगी और इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करेंगे, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करेंगे। चलिए गाइस, मिलते हैं हम आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।